जय हिंद छात्रों, मैं Ishar Ahmad Competition Community के इस क्वेश्चन एयर प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि आप इसी प्रकार अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखे हैं और साथ में एक युद्ध स्तर पर तैयारी कर रहे हैं। जैसा कि मैंने पहले भी बताया था आप लोगों की क्वेश्चन एयर प्रोग्राम को सुनते साथ कंफ्यूजन नहीं लाना है दिमाग में। Question air program question session program पे ही आधारित है। जैसे कि Question Session प्रोग्राम यूट्यूब में हफ्ते में चार दिन Monday to Thursday subject wise topic wise चल रहा है, उसी टॉपिक पे आधारित क्वेश्चन एयर प्रोग्राम चल रहा है। और कहां चल रहा है तो याद रखना है, क्वेश्चन एयर प्रोग्राम सिर्फ और सिर्फ हमारे मोबाइल ऐप Competition Community के मोबाइल ऐप में और Competition Community के वेबसाइट में ही मिलेगा आप लोगों को। टोटल दस क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं जिसमें आप लोगों को परफॉर्म करना है, ठीक है। अब जो है नेक्स्ट यहाँ सवाल आता है कि इसके फायदे क्या है, तो मैं बता दूं कि जो बच्चा अगर इसे महीने भर अगर महीने भर में अगर परफॉर्म करता है अच्छी तरह से, तो याद रखिएगा cgpsc का जो टेस्ट सीरीज चल रहा है, फाइव टेस्ट सीरीज, वो इसे प्रोवाइड कराए जाएंगे उस बच्चे को फ्री ऑफ कॉस्ट। और जो बच्चा वीकली परफॉर्म करता है तो याद रखिएगा उसको मिलेगा करंट अफेयर का मैगजीन, और करंट अफेयर का मैगजीन उसको मोबाइल में ई बुक रीडर के माध्यम से फ्री ऑफ कॉस्ट उसका एक्सेस दिया जाएगा। अब इसका एक्सेस जो है वर्तमान में मिला है भोज कुमार पटेल को। यहाँ देख सकते हैं कि मैं भोज कुमार पटेल को बहुत बहुत शुभकामनाएं देना चाहता हूं कि उन्होंने अपनी निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखी और उन्होंने साबित किया कि आपका प्रतियोगी परीक्षाओं की निरंतरता किस प्रकार रखनी है। और सब्जेक्ट वाइज Topic वाइज उन्होंने पढ़ते रहे और जो है आपका परफॉर्म किया यहाँ क्वेश्चन एयर प्रोग्राम में। आप देख सकते हैं यहाँ कि भोज कुमार पटेल का अंक रहा है पंद्रह अंक रहा है। ये पंद्रह अंक के साथ जो है प्रथम पद में रहे हैं, पहले रैंक में रहे हैं। उसके बाद याद रखना है बच्चों, सभी बच्चे इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं कि जो भोज कुमार पटेल जी का नंबर है वो पंद्रह नंबर है। देन उसके बाद देख सकते हैं ज़्यादा अंकों का अंतर नहीं है, नीचे सीरीज बहुत लंबी थी, इसी प्रकार से एक एक दो दो एक एक दो दो अंकों से पीछे रहे हैं। तो परफॉर्मेंस अपनी निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखनी है। यहाँ देख सकते हैं कि उमा लक्ष्मी जो है उन्हें चौदह अंक प्राप्त किए हैं, एक अंक से बस ये पीछे हुई हैं यहाँ। उसके बाद श्यामा प्रताप सिंह जो है यहाँ देखिए उन्होंने इतने प्रकार से स्टार कलेक्ट किया और आपका बारह अंक है इनका। तो इस प्रकार से याद रखना है कि हमें अपनी निरंतरता बिल्कुल नहीं छोड़नी है। और भोज कुमार पटेल जी को मोबाइल ऐप के माध्यम से आपका एक्सेस दे दिया गया है मंथली करंट अफेयर का, तो मैं उन्हें बधाई देना चाहूँगा। और याद रखिएगा कि आप भी इसमें हिस्सा ले सकते हैं, जो बच्चा इसे पहली बार देख रहा होगा इसमें बिल्कुल हिस्सा लीजिए और अपनी जो प्राइज़ है वो प्राप्त करिए। अगला प्राइज़ जो हमारा रहेगा, जैसे कि इस हफ्ते का प्राइज़ तो एक बच्चे को मिला है सिर्फ भोज कुमार पटेल को, आगे आने वाले जो है टॉप थ्री बच्चे होंगे उन्हें जो है करंट अफेयर की मैगजीन प्रोवाइड की जाएगी। ये नया अपडेट है, इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा। लेकिन इसके साथ याद रखना है कि हमारा मोबाइल ऐप कैसे डाउनलोड करना है। तो Question Session प्रोग्राम अगर आप यूट्यूब में जाते हैं तो Question Session प्रोग्राम के नीचे में डिस्क्रिप्शन यहाँ स्क्रीन में देख सकते हैं आप कि डिस्क्रिप्शन में नीचे में लिंक दिया हुआ है, आप गूगल प्ले स्टोर में पहुंचेंगे, वहां उसे डाउनलोड करेंगे। डाउनलोड करने के पश्चात जो है वहां ओटीपी कंडक्ट होगा, देन उसके बाद आपको लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के बाद आप नीचे देखेंगे कि आपका क्वेश्चन एयर प्रोग्राम सामने दिखाई देगा और आप वहां जाके उसे अनलॉक करके उसमें परफॉर्म कर सकते हैं। तो आशा करता हूं इतनी सारी बातें आप लोगों को समझ में आई होगी। जय हिंद छात्रों, मैं Ishar Ahmad Competition Community के इस Question Session प्रोग्राम में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि आप अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखें हैं और साथ में उसे एक युद्ध स्तर पर कर रहे हैं, मतलब तैयारी आप युद्ध स्तर पर कर रहे हैं। आज हम देखने वाले हैं इन पर्सनैलिटी को आप अच्छी तरह से जानते हैं, हमारे भारत के पहले उपराष्ट्रपति और द्वितीय जो है आपके राष्ट्रपति रहे हैं। 5 सितंबर अठारह अठारह सौ अट्ठासी में इनका जन्म हुआ था और इन्हीं के दिवस में ही जो है शिक्षक दिवस मनाया जाता है। तो इनकी विचारधाराओं को आज कुछ इस प्रकार से समझें कि हमें मानवता को उन नैतिक जड़ों तक वापस ले जाना चाहिए। देखो, उस समय की कहानी बता रहे हैं जबकि भारत स्वतंत्र हो गया था और सारी चीज़ें जो हैं इन्हीं लोग के सरपरस्ती में थी, इन्हीं लोग के द्वारा जो है संचालित की जा रही थी। ये लीडर्स हैं हमारे, प्रेरणा स्रोत हैं हमारे। तो ये कहने का इनका तात्पर्य क्या है, तो समझिएगा कि हमें मानवता को उन नैतिक जड़ों तक वापस ले जाना चाहिए जहाँ से अनुशासन और स्वतंत्रता दोनों मिल सके या दोनों का उद्गम हो। याद रखिएगा, मनुष्य अगर अनुशासित रहेगा तभी उसे स्वतंत्रता का आभास होगा, अन्यथा अगर वो स्व-, आ, मतलब अनुशासित नहीं रहा तो याद रखिएगा अपने ही कार्यों में, अपनी ही चीज़ों में वो फंसा रह जाएगा और जो है क्या कर रहा हूँ क्या नहीं कर रहा हूँ उसे किसी प्रकार का भी आभास नहीं होगा। क्यों जीवित हूँ, क्या इसमें क्या मेरा उद्देश्य है, क्या मेरा लक्ष्य है, क्या मेरा शेड्यूल है, उसे किसी प्रकार का कोई ज्ञान नहीं रहेगा और क्या होगा, उसका स्वतंत्रता की प्राप्ति मतलब अच्छी तरह से नहीं हो पाएगी, मतलब स्वतंत्रता का आभास नहीं कर पाएगा, किसी न किसी छोटी छोटी त्रुटियों से जो है वो फंसा रहेगा। तो आशा करता हूँ इतनी बातें आप लोग को समझ में आई होगी। शीतलक यंत्र थोड़ा सा ख़राब हो गया है, क्षमा चाहूँगा थोड़ा देर के लिए, फिर अपन स्टार्ट करते हैं, है ना, मतलब एसी ख़राब हो गया भाई, ठीक। आगे बढ़ते हैं, ये ठीक हो जाएगा वो, लेकिन मैं पहले क्लास लेने के लिए आ गया हूँ। तो यहाँ देखिए आप, भारत का इतिहास हमारा विषय चल रहा है, ठीक है। प्राचीन पोर्शन कवर कर रहे हैं। मगध साम्राज्य, मगध साम्राज्य जो है बहुत व्यापक क्षेत्र रहा है, तो छोटे-छोटे पार्ट में इसे बनाया जा रहा है। तो मगध साम्राज्य में मौर्य वंश जो है, मौर्य लिखा गया है यहाँ, मौर्य वंश जो है वो आज हमारा टॉपिक है। उससे पहले याद रखना है कि 16 महाजनपद की जितने राज्य एवं राजधानी से डायरेक्ट जो है प्रश्न पूछा जाता है, तो उसको हमें मैप अकॉर्डिंग सारी चीज़ें याद रखनी है। जैसे यहाँ देख सकते हैं आप, पंचाल की राजधानी अच्युत, कौशल की राजधानी श्रावस्ती, उसके बाद मल्ल की राजधानी कुशीनगर, गंधार की राजधानी तक्षशिला, ये सारे से जो है आपका प्रश्न अधिकतर पूछा है। सही सही जोड़ी बनाओ से जो है प्रश्न पूछ देता है, तो ये मैप मैपिंग करके जो है इन सब सारी चीज़ों को याद करिए, ठीक है। तो आइए आगे बढ़ते हैं। अब मगध साम्राज्य के बारे में हमने बहुत सारी बातें पढ़ी थी इससे पहली कक्षा में और इससे भी पहली कक्षा में, ठीक है। पहले आया हर्यक वंश, देन शिशुनाग वंश, फिर आपका नंद वंश आया, नंद वंश के बाद मौर्य वंश हम पढ़ेंगे, आज से स्टार्ट कर रहे हैं। तो हर्यक वंश हमारा कंप्लीट हुआ, शिशुनाग कंप्लीट हुआ, नंद वंश कंप्लीट हुआ, देन मौर्य वंश आज से प्रारंभ हुआ हो रहा है। तो हर्यक वंश की अगर एक क्विक रिवीजन फॉर्मेट में अगर देखें, इससे पहले भी मैंने आपका रिवाइज कराया है, तो याद रखिएगा ये जल्दी होगा थोड़ा।
ठीक है, बिंबिसार के बारे में जाने तो इसने जो है तीन नीति बनाई थी, युद्ध, मैत्री और विवाह की नीति, जिससे कि यह साम्राज्य विस्तार करना चाहता था और जो है अवंती वाले क्षेत्र को चंडप्रद्योत की चंडप्रद्योत की मदद करके अपने वैद्य जीवक को भेज के जो है इसने जो है अवंती वाले क्षेत्र को रखा, जिसे मैत्री नीति के तहत माना जाता है। इस प्रकार की इसकी नीति रही है। इसके बेटे थे अजातशत्रु और अजातशत्रु ने बिंबिसार की हत्या कर दी और आपका राज्यगद्दी में बैठ गए। इनका, इनको कुणिक के नाम से संबोधित किया जाता है और इन्हें श्रेणिक के नाम से संबोधित किया जाता है। अजातशत्रु ने अपने पिता की हत्या की और आपका हत्या करने के बाद अपना शासन राजपाट संभाला और राजपाट पाट संभालने के पश्चात जो है आपका प्रथम बौद्ध संगीति कराई और प्रथम बौद्ध संगीति में जो है इन्होंने महाकश्यप को अध्यक्षता दी। ठीक है, इस प्रकार से तथ्य याद किए थे। फिर उसके बाद आते हैं उदायन। उदायन ने अजातशत्रु की हत्या की, इसी वजह से जो है हर्यक वंश को आपका पितृहंता वंश के नाम से भी जाना जाता है। इस प्रकार के तथ्य याद रखने हैं। देन उसके बाद याद रखना है नागदशक। नागदशक जो है वो उदायन की हत्या नहीं की, उदायन ने समझदारी से नागदशक अपने पुत्र को राजपाट दे दिया और ये जो है थोड़े से दर्शक के रूप में पुराणों में कहा गया है इन्हें। और जो ये थे आपका थोड़े से क्या राजा थे, मतलब कमज़ोर शासक थे और इनकी जो है आपकी हत्या कर दी किसने, शिशुनाग ने। शिशुनाग वंश की स्थापना की, जो कि हम पिछली कक्षा में किया है। शिशुनाग ने अपनी राजधानी वैशाली ले आई और वैशाली को सांस्कृतिक रूप से जो है प्रसिद्ध कर दिया। यही जो है उनका पुत्र कालाशोक ने आपका प्रथम द्वितीय बौद्ध संगीति कराई। उसके बाद जो है कालाशोक कहाँ आ गए, पाटलिपुत्र अपनी राजधानी लेके आ गए। उसके बाद जो है आपका इसके आखिरी राजा रहे नंदीवर्धन, और नंदीवर्धन जो है इसकी हत्या नहीं की है, इन लोग कोई किसी की हत्या नहीं की थी। नंदीवर्धन की हत्या महापद्मानंद ने की और महापद्मानंद ने पहले छत्री का अंत करके आपका महाछत्रांतक की या क्षत्रियों का अंत करने वाले की उपाधि धारण की और क्षत्रियों से इसी किसी न किसी प्रकार से ईर्ष्या रही है, तो इसीलिए जो है इसे महाचत्रांतक की उपाधि अपनी धारण की। और याद रखना है छात्रों कि ये व्यक्ति है जो कि सबसे पहले कलिंग में हाथी के लिए जो है आपका आक्रमण करता है और कलिंग के आपका हाथी गुम्फा अभिलेख, खारवेल के अभिलेख से इसकी जानकारी प्राप्त होती है। उसके बाद इसका पुत्र सारा इसको जमा जुमाया मिला और ये जो है राजपाट में अपना विलीन हो गया। राजपाट में विलीन नहीं हुआ, याद रखिएगा थोड़े अय्याश किस्म के राजा थे, ठीक है, क्षमा चाहूँगा इस वर्ड का यूज़ करते हुए, लेकिन जो है ये घमंडी भी थे, इनको अपने आप में बहुत तकब्बुर था। तो याद रखिएगा घमंड की वजह से ही chandragupta maurya ने और चाणक्य और chandragupta maurya ने जो है इसे पराजित किया और मौर्य वंश का, मौर्य वंश को क्या किया आपका विद्यमान किया। तो आइए आज से स्टार्ट करते हैं हम मौर्य वंश। मौर्य वंश में सबसे पहले याद रखेंगे कि मौर्य वंश में chandragupta maurya के बारे में और बिंदुसार के बारे में आज वाली क्लास में होगी कक्षा। देन उसके बाद अशोक के लिए सेपरेट क्लास बना हुआ है और बृहद्रथ की जो है आपका बृहद्रथ को उसी से रिलेट करके पढ़ लेंगे, ठीक है। तो अशोक का अलग है। देन उसके बाद मौर्य प्रशासन का भी एक क्ला, क्लास होगा, क्लास होगा, ठीक है, मौर्य प्रशासन।
ठीक है, तो इसके बारे में भी आपका क्लास होगी जिसमें कि आपका अर्थशास्त्र में जो कि कौटिल्य, विष्णुगुप्त या चाणक्य के द्वारा लिखा गया है, उसमें जो प्रशासनिक प्रक्रियाएं हैं उनसे जो प्रश्न पूछे जाते हैं उन सब सारी चीज़ों को भी देखेंगे आप। लेकिन आज के क्लास में क्या होने वाला है, chandragupta maurya और बिंदुसार के बारे में डिटेलिंग। आइए, आपको तो मैंने पिछली कक्षाओं में बताया है कहानी, अगर इससे अगर इस कक्षा में पहली बार इसको देख रहे हैं तो पहले जो है आप जा सकते हैं कहाँ, इससे पहले वाली क्लास में, तो वो कहानी सुन के आप यहाँ ज़रूर आएँ ताकि आपको सारी चीज़ें क्लियर हो। chandragupta maurya जो है उन्होंने आपका महा सॉरी धनानंद की हत्या करके, यानी धनानंद को पराजित करके आपका मौर्य वंश का स्थापना की। मौर्य वंश की स्थापना के लिए उन्होंने बहुत संघर्ष किया। संघर्ष इस प्रकार का कि प्रथम बार जब उन्होंने धनानंद के ऊपर आक्रमण किया तो वो जो है आपका असफल रहे। आइए नक्शे में इसे इस प्रकार से समझें। यहाँ देख सकते हैं आप कि ये तक्षशिला वाले क्षेत्र में आपका यहाँ दिखाई दे रहा है तक्षशिला वाला क्षेत्र। यहाँ जो है आपका कौन थे, चाणक्य जो है प्रोफेसर रहे हैं, यहाँ के शिक्षक रहे हैं और इनके शिष्य थे आपके कौन, chandragupta maurya. ये मगध साम्राज्य बहुत प्रकार अधिक प्रकार से क्या हो गया था आपका, विस्तृत हो गया था। यहाँ इनको हमला करना था क्योंकि ये जो है घमंड और जो है अपने प्रशासन की नीति इसकी जो है जनता का शोषण बहुत कर रहा था, इसी वजह से जो है इसे हटाने की आपकी संकल्पना की किसने, आपका चाणक्य ने। और याद रखना है छात्रों की चाणक्य ने जो है सॉरी आपका धनानंद ने जो है चाणक्य का बहिष्कार किया था, उसकी उनकी बेइज्जती की थी, इसी वजह से जो है क्या बोलते हैं आपका, क्या बोलते हैं, ज़्यादा निकलता है क्या, क्षमा चाहूँगा, ठीक है। तो chandragupta maurya सॉरी चाणक्य जो है, थोड़ा स्लिप हो जाता है कभी कभी, चाणक्य का अपमान किया था धनानंद ने, और धनानंद ने अपमान किया था तो चाणक्य ने क्या शिखा खुल गया था, और शिखा खुलने के समय ने चाणक्य ने शपथ ली थी, मैं जब तक के शिखा नहीं बांधूंगा अपनी तब तक के आपको इस शासन इस प्रशासन से मगध से बहिष्कार नहीं कर दूं या निकालने दूं या हटा ना दूं, ठीक है। तो इस प्रकार का तथ्य मैंने पिछली कक्षाओं में बताया था। तो जो है chandragupta maurya के द्वारा चाणक्य के द्वारा पहली बार आक्रमण हुआ तो पहली बार में असफल रहे। देन दूसरी बार जो है एक गुप्त मार्ग का प्रयोग पता लगाए और आपका फिर मगध को अपने कब्जे में कर लिया। आइए chandragupta maurya से किस प्रकार से प्रश्न पूछा जाता है उसे हम अब देखते हैं आगे, ठीक है। ये रहा। तो chandragupta maurya मालूम है, इन्होंने राजधानी जो है आपका पाटलिपुत्र रखा। गुरु और महामंत्री कौन थे, तो चाणक्य थे, जिन्हें कौटिल्य और विष्णुगुप्त के नाम से जाना जाता है, ठीक है, क्लियर है। उसके बाद है आपका विशेष क्या है, रुद्रदामन के जूनागढ़ अभिलेख से इनका स्रोत मिलता है। मतलब रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख जो है आपका गुजरात में खंबात की खाड़ी वाले क्षेत्र में स्थित है। अगर नक्शे में देखें तो यहाँ स्थित है, जिसमें कि रुद्रदामन द्वारा लिखा गया है कि मैं जो है आपका जूनागढ़ अभिलेख मतलब सुदर्शन झील का जीर्णोद्धार कर रहा हूँ, मतलब इसका निर्माण जो है किसने कराया था, chandragupta maurya ने कराया था। इसलिए जो है इससे पता चलता है कि chandragupta maurya का शासनकाल कहाँ तक के था, आपका गुजरात तक के भी फैल चुका था, ठीक है। तो ये थोड़ा सा रिलेट करना है कि रुद्रदामन जूनागढ़ का अभिलेख कहाँ से आ गया सर, ऐसे कंफ्यूज नहीं होना है, याद रखिएगा। उससे पता चलता है कि chandragupta maurya ने जो है क्या आपका इसका जीर्णोद्धार कराया था। क्षमा चाहूँगा थोड़ा सा आज बताया ना, शीतलक थोड़ा सा खराब है, मतलब एसी ख़राब है, <laughs> शीतलक बोलता हूँ तो थोड़ा सा कन्फ्यूजन लगता होगा, एसी बोलूँगा तो बोलोगे सर नखरा बहुत मारते हैं, गर्मी भी तो पढ़ा सकते हैं, लेकिन शीतलक बोलूँगा तो थोड़ा लगेगा अरे शीतलक क्यों बोल रहे हैं, ठीक है। वैसे कोई ये बात नहीं है, चलो आगे बढ़ते हैं अपने इसमें आ, मतलब कक्षा में आगे बढ़ते हैं। यूनानी स्रोत से पता चलता है कि आपका यूनानी स्रोत अगर कहा जाइए जाए तो याद रखिएगा सिकंदर का एक सेनापति था आपका सेल्यूकस निकेटर। सेल्यूकस निकेटर वापस नहीं गया था। सेल्यूकस निकेटर जो है आपका पश्चिम क्षेत्र में अपना क्षेत्र जमा के बैठा हुआ था और उनको उसको पता था कि ये जो है अफवाह फैला रहे हैं कि व्यास नदी को पार करोगे देवों की भूमि है तो यहाँ लोगों की मृत्यु होती है, तो उसको आभास था कि यह अफवाह है और उसने जो है एक समय में आक्रमण किया chandragupta maurya के पास मतलब सामने, और जो है वो पराजित हो गया। और पराजित होने के पश्चात जो है उसने अपना विवाह कर सॉरी अपनी बेटी का विवाह करा दिया chandragupta maurya के साथ। और chandragupta maurya के साथ अपनी बेटी का विवाह किया, मतलब उसकी बेटी का नाम था आपका हेलेना, ठीक है, हेलेना, ये दिखता है सीधा सीधा, तो हेलेना उनकी बेटी का नाम था। और आपका इसका विवाह chandragupta maurya के साथ होता है। और आपका ये एक मतलब अपने राजदूत को छोड़ के गए थे, तो राजदूत का नाम था आपका मेगस्थनीज। क्या नाम था? मेगस्थनीज। और मेगस्थनीज की एक पुस्तक है जिसका नाम है आपका, ओहो क्षमा चाहूंगा भाई, इंडिका, ठीक है, इंडिका, इंडिका जो है यूनानी स्रोत है, इस प्रकार से याद रखना है। फिर उसके बाद है पुष्यगुप्त, पुष्यगुप्त सुदर्शन झील का निर्माण किया था गिरनार पर्वत पहाड़ी गुजरात वाले क्षेत्र में, ठीक है, लेकिन उसका जीर्णोद्धार किसने कराया था आपका? रुद्रदामन ने, ठीक है। आगे बढ़ते हैं आइए। उसके पश्चात जो है आपका हिंदू कुश पर्वत की सीमा पर 305 ईस्वी में जो है chandragupta maurya यूनानी शासक सेल्यूकस, सेल्यूकस के साथ युद्ध है, जैसे मैंने बताया आपको, और सेल्यूकस पराजित हुआ, ठीक है। उसके बाद संधि हुई और संधि के शर्तों के साथ सेल्यूकस ने जो है अपनी पुत्री हेलिना का विवाह किया और जो है आपका ये वाला क्षेत्र दिख रहा है आराकोसिया एरिया, जेड्रोसिया और आपका पेरी पेरीमिसा पेरीमिजदाई वाला क्षेत्र जो है, जबान जल्दी से फिसलती नहीं है, पेरीमिजदाई वाला क्षेत्र जो है दहेज के रूप में मिला, ठीक है। वैसे दहेज वगैरह जो है वो ठीक चीज़ नहीं है जी, बिल्कुल बिना दहेज वगैरह के जो है आप अपना विवाह संपन्न करिएगा, ठीक है। तो ये जो है कुरीति है जिसका अंत ही हमें ही करना है, ठीक, याद रखिएगा, बहुत ही बेकार चीज़ें हैं ये, ठीक। और कोई स्वेच्छा से, कई लोग बोलेंगे सर स्वेच्छा से दे देते हैं तो कैसे करें, कोई स्वेच्छा वेच्छा नहीं, मना कर दोगे तो मान जाएंगे, ओके ठीक है, नहीं बोल रहे हैं, मना कर रहे हैं दामाद जी हमारे तो मान जाएंगे, ठीक है। तो ये, ये इसका ये नहीं बोलिएगा कि अरे सर chandragupta maurya को भी तो सर दहेज मिला था, ठीक है, और chandragupta maurya chandragupta maurya था, ठीक है। अभी आप लिटरेट पर्सन हो, सारी चीज़ों को जानते हो, समझते हो, तो याद रखिएगा ये सब कुरीतियों को ख़त्म करना है धीरे से भारत में, ठीक। आगे बढ़ते हैं। इस युद्ध का वर्णन जो है आपका एपियानस ने किया है। उसके बाद जो है इन सब सारी चीज़ है मेगास्थनीज के बारे में बताया, जो कि इंडिका इनकी पुस्तक है, जिसमें chandragupta maurya के बारे में बहुत अच्छी तरह से जानकारी प्राप्त होती है। chandragupta maurya का प्रशासन जो है इस प्रकार से फैला था। उत्तरापथ तक्षशिला वाला क्षेत्र, दक्षिणापथ सुवर्णगिरी वाला क्षेत्र मतलब गुजरात वाला क्षेत्र, अवंतिका उज्जैनी मतलब मध्य प्रदेश वाला क्षेत्र और प्राची पाटलिपुत्र मतलब पटना वाला क्षेत्र, बिहार वाला क्षेत्र तक के इसका जो है शासन फैला हुआ था। अगर कहा जाए विश्व की मतलब आपका भारत का, विश्व तो नहीं, भारत का सबसे सुसज्जित प्रशासन अगर कहा जाए तो आपका मौर्य प्रशासन रहा है, जो कि कौटिल्य या चाणक्य या आपका विष्णुगुप्त द्वारा ही जो है मतलब अगर कहा जाए उन्हीं के द्वारा ही संभव हुआ है, क्योंकि उनका जो प्रशासन करने का तरीका, उनकी जो दूरदृष्टिता रही है वो बहुत ही बेहतरीन रही है। ठीक है, इस प्रकार से समझना है। उसके बाद chandragupta maurya ने अपने जीवन काल का अंतिम समय याद रखिएगा, chandragupta maurya जो है जैन धर्म यापन करते थे और भद्रबाहु के नेतृत्व में जाके श्रवण बेलगोला में मैंने आपको जैन धर्म पढ़ाया है, उसमें बताया था कि जो है संलेखना विधि द्वारा जो है अपना काया क्लेश और काया क्लेश के कारण संलेखना विधि द्वारा जो है अपने प्राण का त्याग करते हैं, जिसे कि आपका इसने किया था। ठीक है, अपने प्राण का त्याग दो सौ अंठानवे में श्रवण बेलगोला में, ठीक है, मैसूर कर्नाटक वाले क्षेत्र में। आगे बढ़ते हैं। ठीक है, जस्टिन ने चंद अब chandragupta को मौर्य को कौन क्या कहा इसके बारे में जानकारी है, तो याद रखिएगा सेंड्रोकोटस कहा किसने, जस्टिन ने। ठीक है, विलियम जोन ने सर्वप्रथम बताया कि chandragupta maurya ही जो है आपका कौन है, सेंड्रोकोटस है। ठीक है, तो यूनानी ग्रंथों में ये पता चलता है कि आपका इसे सेंड्रोकोटस के नाम से भी जाना जाता था। ठीक है, chandragupta maurya का साम्राज्य विस्तार उत्तर से पश्चिमी ईरान तक के था। ठीक है, इस प्रकार से याद रखा जा सकता है। विशाल साम्राज्य पर शासन करने वाला वह भारत का प्रथम शासक था। याद रखिएगा, अभी तक के जो है छोटे-छोटे स्थानीय प्रशासन चल रहा है, लेकिन अगर केंद्रीकृत प्रशासन कहा जाए, सेंट्रलाइज अगर प्रशासन कहा जाए तो कौन सा रहा है आपका मौर्य प्रशासन का, chandragupta maurya का प्रशासन का। उसके बाद इनके पुत्र आते हैं बिंदुसार। बिंदुसार जो है chandragupta maurya का आपका पुत्र है। अब जो है ये बताता हूँ कि आपका जैसे कि नागदशक रहा है वो भी अपने पुत्र है, महापद्मानंद का पुत्र जो है आपका धनानंद रहा है, तो वो भी जो है कैसे था, पिताजी की सारी संपत्ति पाया था, उस प्रकार से याद रख सकते। लेकिन ऐसा सब कोई नहीं होते, ऐसे वो मत रखिएगा। तो आपका इसके आपके पुत्र थे किसके, chandragupta maurya के आजीवक संप्रदाय के आपके अनुयायी थे। ठीक है, तो इसे अमित्रघात कहा गया है। मिस्र राजा टॉलमी द्वारा फिलोडोफिया के डायोनिसिस को भेजा था। हाँ, इनके शासनकाल में याद रखिएगा, <laughs> यहाँ थोड़ा दूर पास से जो है कंसंट्रेट नहीं कर पाते हैं ना कई चीज़ें, बाकी सारी चीज़ दिमाग में रहती है। तो यहाँ क्या है, यहाँ आपका टॉलमी द्वितीय जो है फिलोडोफ फिलोडोल्फस, अरे यार फिलोडेल्फस जो है, थोड़ा जबान मेरी कम फिसलती है, तो फिलोडेल्फस अगर दिखेगा तो बिल्कुल अच्छे तरीके से आप पढ़िए इसे। तो फिलोडेल्फस जो है अपने राजदूत डायनोसिस को इसके शासनकाल में भेजा था। तो याद रखिएगा सेल्यूकस निकेटर जो है किसके शासनकाल में है, chandragupta maurya के शासनकाल में। और आपका क्षमा चाहूंगा थोड़ा, और आपका कौन, ये आपका डायनोसिस जो है आपका किसके शासनकाल में आया, बिंदुसार में। तो कौन राजदूत कब आता है तो उसे याद रखना अनिवार्य है, जो कि आपको प्रश्न में पूछा जा सकता है, ठीक है। उसके बाद ये सारी डिटेलिंग है जो कि एक वन लाइनर फैक्ट है, इसे आप जो है क्या कर सकते हैं, नोट कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। ये सूखी अंजीर वाला याद रखिएगा जी, ये किससे मंगा था, ठीक है, सीरिया शासक से क्या मंगा था, मीठी मदिरा, सूखी अंजीर, है ना। और दार्शनिक मांगे थे तो दार्शनिक मांगने से मना कर दिया था कि दार्शनिक जो है हम नहीं दे सकते, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। इस प्रकार याद रखना है, वायु पुराण में मद्र सागर जाना जाता है आपका किसको, बिंदुसार को, ठीक है। चाणक्य की मृत्यु के बाद राधागुप्त जो है चाणक्य के स्थान, मतलब उनका जो प्रशासन और मंत्रिमंडल का स्थान जो है किसने आपका ग्रहण किया, तो आपका चाणक्य, ठीक है, उत्तराधिकारी बना, ठीक है। आजीवक संप्रदाय के संस्थापक मोखलीपुत्र गोसाल याद रखना है, डायरेक्ट डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है तो इसे पढ़ते साथ में पढ़ते पढ़ते देखिए जो है आपका एक दंडी भी कहा किसको, आपका बिंदुसार को। आगे बढ़ते हैं हम प्रश्न की ओर। यहाँ रहा प्रश्न, तो प्रश्न याद रखिएगा, पहला है हमारा, भारत में पहले साम्राज्य की स्थापना किस शासक ने के द्वारा की, तो याद रखिएगा साम्राज्य की स्थापना किस शासक द्वारा की, तो chandragupta maurya के द्वारा की गई, ये होगा प्रश्न का आंसर, ठीक है, पहला, ठीक है। उसके बाद है आपका जिसके ग्रंथ में chandragupta maurya का विशिष्ट रूप में वर्णन है, तो वो है आपका शूद्रक, अश्वघोष, भास, विशाखदत्त। तो विशाखदत्त के आपका मुद्रा राक्षस नामक पुस्तक है जिसमें आपका किसका उल्लेख है, chandragupta maurya का उल्लेख है। एकदम याद रखना है, नोट कर लो। विशाखदत्त का जो पुस्तक का नाम है वो है मुद्रा राक्षस। तो प्रश्न से आपका सीधा सीधा पूछता है आपके इन ग्रंथों से प्रश्न, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। प्रश्न है हमारा तीसरा, यूनानी लेखक जस्टिन द्वारा किसे सेंड्रोकोटस कहा गया, तो सेंड्रोकोटस किसे कहा गया है आपका, chandragupta maurya को। तो दिख रहा होगा यहाँ chandragupta maurya. देखिए ऑप्शन chandragupta द्वितीय, chandragupta प्रथम, समुद्रगुप्त, सब गुप्त गुप्त दिखाई दे रहे हैं, तो कंफ्यूज नहीं होना। तो सेंड्रोकोटस किसका नाम है आपका, chandragupta maurya का, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। कौटिल्य के प्रधानमंत्री थे, ओके, हाँ, कौटिल्य के प्रधानमंत्री कौन रहे आपके, chandragupta maurya, सॉरी कौटिल्य जो है वो chandragupta maurya के प्रधानमंत्री रहे हैं, ठीक है, तो ये याद रखना है। तो कौटिल्य प्रधानमंत्री थे chandragupta maurya के, ठीक, इसका आंसर ये होगा। कई बार थोड़ा सा स्लिप हो जाता है और क्या है ना कि थोड़ा गर्मी की वजह से भी थोड़ा सा दिमाग कम चलता है, ऐसा लगता है मेरे को, ठीक। चलो ये विषय नहीं, आगे बढ़ते हैं। चाणक्य अपने बचपन में किस नाम से जाने जाते थे? चाणक्य अपने बचपन में किस नाम से जाने जाते थे? तो विष्णुगुप्त ही होगा, ठीक है। तो क्या होगा इसका आंसर, विष्णुगुप्त, ठीक है, विष्णुगुप्त इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं आइए। उसके बाद है निम्नलिखित में से किसकी तुलना मैक्वेली के प्रिंस के की से की जा सकती है? याद रखिएगा मैकवेली एक राइटर हैं जो कि एक प्रिंस नामक बुक लिखे हैं जिसकी तुलना अर्थशास्त्र जो कि कौटिल्य द्वारा, चाणक्य द्वारा, विष्णुगुप्त द्वारा लिखी गई है, उससे तुलना की जाती है। तो याद रखिएगा कौटिल्य के अर्थशास्त्र से मैकवेली की प्रिंस की तुलना की जाती है। तो ये सब याद रखना है। इसके शासनकाल में, किसके शासनकाल में डायमेकस भारत आया था? तो याद रखिएगा आपको यहाँ दिख रहा है कि बिंदु शासन, बिंदुसार के शासनकाल में याद रखिएगा डाइमेकस जो है भारत आया था। आगे बढ़ते हैं ये।
अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से किस मौर्य राजा ने दक्कन की विजय प्राप्ति की थी? तो याद रखिएगा, सीधा सीधा दिखेगा chandragupta, chandragupta maurya ने दक्कन वाले क्षेत्र को भी विजित किया था, जो है आपका नीचे दक्कन वाला क्षेत्र, दक्षिण भारत वाले क्षेत्र तक के भी जो है साम्राज्य किसका फैला हुआ था, chandragupta maurya का। ठीक, आगे बढ़ते हैं ये। उसके बाद है मालवा, गुजरात एवं महाराष्ट्र किस शासक ने पहली बार जीता? तो देखो मालवा और बंगाल वाला क्षेत्र जो है सबसे पहली बार जीता था आपका शिशुनाग ने, ठीक है, तो ये बताया था मैंने, लेकिन उसका शासन कर नहीं पाया वो, और कर नहीं पाने की वजह से जो है वो वापस जो है उसी राजवंश के पास चले गए। इस प्रकार से याद रखना है, सेंस रखना है। लेकिन याद रखना है कि मालवा, गुजरात और महाराष्ट्र वाला क्षेत्र को पूरी तरह से केंद्रीकृत करके अगर उसमें अच्छी तरह से प्रशासन किसी ने स्थापित किया तो आपका रहा है chandragupta maurya. ठीक, आगे बढ़ते हैं। ये प्रश्न क्रमांक 10 है, chandragupta maurya ने सेल्यूकस को किस वर्ष में पराजित किया था? बताया था 305 ईस्वी के आसपास जो है सेल्यूकस जो है हमला करता है और अपनी हेलेना की बेटी के साथ समझौता करके आपका विवाह करा देता है chandragupta maurya के साथ, और दहेज में जो है, दहेज बिल्कुल याद नहीं रखना है, पश्चिम भारत वाला क्षेत्र जो है दे देता है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। ये रहा पिछली कक्षा में पूछा गया प्रश्न जिसका उत्तर है आपका ये। तो भारत में सिकंदर की सफलता के निम्न कारणों में से कारणों से थी, ठीक है। उस समय भारत में कोई केंद्रीकृत शासन नहीं था, बिल्कुल सही बात है। उसकी फौज बेहतरीन थी, बेहतर थी, बहुत सही है। उसे देशद्रोही शासकों से सहायता मिली, बिल्कुल जो आपको बताया मैंने आपका कौन था आपका पोरस के साथ जो आम्भिक, आम्भिक, आम्भिक जो है उसने क्या किया था, देशद्रोह मतलब किया था, मतलब दगा किया था। सिकंदर साथ मिलके पहले पोरस को हराया और पोरस और आम्भिक दोनों मिलके कहाँ आक्रमण करने वाले थे, भारत में, ठीक है। वो तो चंद्र आपका चाणक्य आ गए, नहीं तो पार थे, ठीक। तो ये क्या हो जाएगा आपका 1 2 3, इसका आंसर। वह एक अच्छा प्रशासक था, ऐसा कुछ नहीं है कि वो एक अच्छा प्रशासक था, जहाँ जहाँ पर ज़मीन मिली वहाँ वहाँ जो है अपनी नियति के अनुसार उसने जीत हासिल की, बाकी कोई बहुत बड़ा अच्छा प्रशासक नहीं था, ठीक है। आइए यहाँ जो रहा ये रहा आपका आज का प्रश्न। आज का प्रश्न का आंसर देना अनिवार्य है, ठीक है, मतलब कि आंसर जरूर दीजिएगा इसका कमेंट बॉक्स में। तो गुजरात chandragupta maurya के साम्राज्य में सम्मिलित था, यह प्रमाणित होता है ग्रीक विवरणों में, रुद्रदामन के जूना अभिलेख से, जैन परंपरा से, अशोक स्तंभ लेख से। ये आप लोगों को आंसर देना है, मैं क्यों बताऊं, ठीक है। तो इसी के साथ इजाजत चाहूंगा छात्रों, जय हिंद, जय भारत।